आप सभी का स्वागत आपके अपने चैनल पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में दो बड़े अपडेट, दो नई भर्तियों की जानकारी जो सरकार ने आज विधानसभा में बताया है इन भर्तियों के बारे में। बड़ी अपडेट है, एक शिक्षक भर्ती है, दूसरा दोस्तों कनिष्ठ विधि अधिकारी भर्ती है। दो भर्तियों की जानकारी है और सरकार ने क्या कुछ जवाब दिया है। इसमें से सबसे खास बात कि जो शिक्षक भर्ती है वो एक महीने के अंदर यहाँ पर जारी कर देंगे। ये आप लोगों की second grade, first grade, REET इन सबसे अलग भर्ती होगी। किस विभाग की हम बात कर रहे हैं, कौन से टीचर्स भर्ती किए जाएँगे, तो वो तमाम जानकारी इस वीडियो में। इसके अलावा एक भर्ती की जो फाइल है वित्त विभाग में, यानी कि फाइनेंस कमीशन ने उसे अभी अप्रूवल नहीं दिया है, अप्रूवल मिलेगा तो वो भर्ती भी जल्द से जल्द आ जाएगी, उसका भी विज्ञापन जारी हो जाएगा। पूरा अपडेट दे देते हैं आप लोगों को। सबसे पहले देखिए यहाँ पर कनिष्ठ विधि अधिकारी, तो कनिष्ठ विधि अधिकारी जैसा नाम से प्रतीत हो रहा है दोस्तों, इसमें एलएलबी से रिलेटेड योग्यता रहेगी। तो 130 पदों पर भर्ती की जो पत्रावली है वो वित्त विभाग में, यानी कि फाइनेंस कमीशन के पास इस भर्ती की जो स्वीकृति के लिए फाइल है वो गई हुई है। जैसे वित्त विभाग इसकी अनुमति दे देगा तो इसका विज्ञापन है ये जारी कर दिया जाएगा। और ये जानकारी विधि और कार्य विधिक कार्य मंत्री ने शांति धारीवाल ने जानकारी दी है कि 130 पद रिक्त हैं कनिष्ठ विधि अधिकारियों के, और उन्होंने कहा है कि इन रिक्त पदों पर भर्ती करने की स्वीकृति हेतु पत्रावली वित्त विभाग में विचाराधीन है, यानी कि पेंडिंग है, अभी वित्त विभाग ने उसे फाइनेंस नहीं किया है। जैसे ही फाइनेंस होगा ये भर्ती भी आप लोगों के सामने होगी। तो इन्होंने बताया है कि सवाल पूछा गया था इनसे, विधानसभा सत्र चल ही रहा, आप सबको पता है, तो उसमें पूरक प्रश्नों का जवाब ये दे रहे थे। और इन्होंने बताया कि दो सौ सैंतीस पद हैं और इनमें से 150 अधिकारी कार्यरत हैं, सत्तासी पद रिक्त हैं और 43 पद जो हैं सृजित किए गए हैं। इस तरीके से टोटल 130 यानी कि 130 जो पद हैं कनिष्ठ विधि अधिकारी के रिक्त हैं और इन रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया है, जो है कार्रवाई है वो प्रक्रियाधीन है। विहित प्रक्रिया पूर्ण होने पर रिक्त पदों को शीघ्र भर दिया जाएगा, यानी कि जैसे फाइनेंस का अप्रूवल मिलेगा इन पदों को भर दिया जाएगा। 130 पदों पर कनिष्ठ विधि अधिकारी भर्ती परीक्षा आएगी। अब इसके अलावा दोस्तों एक और यहाँ पर है संस्कृत महाविद्यालयों में सेवा नियम और रोस्टर प्रक्रिया, और एक माह में शुरू कर वेद अध्यापकों की नियमित भर्ती यहाँ पे की जाएगी। तो ये यहाँ पर संस्कृत शिक्षा मंत्री यानी कि बी डी कल्ला ही हैं, तो उन्होंने इस बात की जानकारी दी है कि एक महीने में वेदों के अध्यापन के लिए वेद अध्यापकों के सेवा नियम और रोस्टर प्रणाली लागू कर नियमित भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। यानी कि संस्कृत शिक्षा के लिए होगी और टीचर्स की जो भर्ती है ये होगी वेद अध्यापक इनको कहा जाएगा, यानी कि वेदों को पढ़ाने के लिए ये जो है इनके सेवा नियम बनाए जा रहे हैं, ऐसा बी डी कल्ला ने कहा है। और इन्होंने कहा है कि इससे पहले संस्कृत शिक्षा के लिए वो विद्या संबल योजना के तहत भर्ती कर रहे हैं, जिसमें लेक्चरर को बीस हज़ार रुपये, एसोसिएट प्रोफेसर को चालीस हज़ार रुपये और प्रोफेसर को पचास हज़ार रुपये जो महीना है वेतन दिया जा रहा है विद्या संबल योजना के तहत। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और इसके लिए इन्होंने बताया है कि संस्कृत शिक्षा और वेदों के अध्ययन के लिए सेवा नियम 1978 में बने थे, उसके बाद से कोई इनमें सुधार नहीं हुआ, कोई इनमें बदलाव नहीं हुआ। तो सरकार अब क्या कर रही है कि संस्कृत शिक्षा और वेदों का अध्ययन कराने के लिए जो सेवा नियम होते हैं, किसी भी भर्ती को दोस्तों आने से पहले उसके नीति नियम, कायदे कानून बनाए जाते हैं, किस तरीके से वो काम करेगा। तो रूल्स यहाँ पर बन रहे हैं वेद अध्यापकों के लिए। तो जैसे ये रूल्स कंप्लीट हो जाएंगे तो विद इन वन मंथ सरकार इस पर भर्ती प्रक्रिया पूरी कर लेगी। तो वेद अध्यापकों की यहाँ पर ये जो है भर्ती आने वाली है संस्कृत शिक्षा विभाग में, तो आप लोग देख सकते हैं। और इन्होंने विवरण भी रखा है, शिक्षकों के स्वीकृत कार्य तो रिक्त पदों का विवरण, ये जानकारी आपको टेलीग्राम पर दे दी जाएगी कितने कितने खाली हैं। तो ये वेद अध्यापक और कनिष्ठ विधि अधिकारी नाम की दो जो भर्तियां हैं उनका जल्द ही प्रोसेस शुरू होने वाला है। ये इस वक्त का बड़ा अपडेट है और ये जानकारी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल, हमारे Facebook page RNS education news पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।